Hello guys, welcome to Real Car Facts and आज हमारे साथ है ऑल न्यू venue 2022 मॉडल। ये एस वेरिएंट है और uh, आज हम इसी का एक Walkaround Video करने वाले हैं। तो गाइस वीडियो शुरू करते हैं कार के फ्रंट लुक से। जैसे आप देख रहे हो कंपनी ने इस बार जो पुरानी venue थी उससे टोटली चेंज कर दिया है इस venue को। अगर आप इसके फ्रंट में देखेंगे तो इसका जो आप ग्रिल देखेंगे, ग्रिल में जो क्रोम का यूज़ किया हुआ है, कहीं ना कहीं आपको थोड़ा थोड़ा अल्कज़ार का लुक देता है और ये काफ़ी अच्छा लगता है यार, प्रीमियम लगता है काफ़ी। जो इसमें क्रोम यूज़ की गई है, बीच में आपको hyundai की बैजिंग मिल जाएगी। साथ के साथ अगर आप देखेंगे यहाँ पे आपको इंडिकेटर मिल जाएंगे। इंडिकेटर अभी आपको इसमें हाइलोजन में ही मिलेंगे। साथ में यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर सेटअप नहीं मिलता, यहाँ पे आपको सिंपल हाइलोजन लाइट मिलेगी। और साथ में एस वेरिएंट है तो इसमें आपको डीआरएल भी देखने को नहीं मिलेंगे। बात करें नीचे की तो आपको स्किड प्लेट मिल जाएगी गाड़ी में। अब आपको इस कार में फॉग लैम्प देखने को नहीं मिलेंगे। I don't know क्या रीज़न है इसके पीछे, कंपनी ने फॉग लैम्प देना बंद कर दिया है। एंड I think company दे सकते थे यार, because fog lamp एक नेसेसरी फीचर है और फीचर भी नहीं है, एक नेसेसरी रिक्वायरमेंट है और फॉग लैम्प होने चाहिए थे गाड़ी में। तो ओवरऑल ये गाड़ी का फ्रंट लुक है एंड फ्रंट लुक से गाड़ी काफ़ी अच्छी लगती है कंपेयर करें इसके पुराने वेरिएंट से, तो गाड़ी का फ्रंट लुक बहुत ही अच्छा है। गाइस बात करें कार की साइड प्रोफाइल की तो साइड प्रोफाइल से भी कार बहुत ही अच्छी लग रही है। कार की विड्थ और लेंथ पुरानी वाली कार के जैसी जैसी ही है, आ, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। बट हाँ, इसकी हाइट में थोड़े चेंजेस आए हैं। इसकी हाइट 25 मिलीमीटर और बढ़ा दी गई है। तो पहले वाली कार venue से अगर कंपेयर करें तो हाइट में थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। अदरवाइज साइड प्रोफाइल आपको पुरानी venue जैसी ही मिलेगी। गाइस अब बात करते हैं कार की बैक प्रोफाइल की, तो बैक प्रोफाइल से कार को टोटली चेंज कर दिया गया है। अब इस कार को आप पुरानी वाली कार से अगर कंपेयर करेंगे तो आपको इसमें कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं दिखेगा जो पुरानी वाली कार में आपको देखने को मिलता था। अब न्यू venue में आपको ये कनेक्टिंग टेल लाइट देखने को मिलेगी जो ये आपको दिख रही है। अपर मॉडल में ये पूरी कनेक्टिंग टेल लाइट है, बट ये एस वेरिएंट है तो इसमें आपको जो लाइट, जो यहाँ का पोर्शन है, ये एक सिर्फ डमी पोर्शन है, ये आपको इसमें लाइट नहीं दी गई है। लाइट आपको सिर्फ यहाँ पे एक इस सेंट यहाँ पे मिलेगा एक हैलोजन बल्ब का यूनिट और एक आपको यूनिट यहाँ पे मिलेगा। तो ये दो जगह आपको हैलोजन बल्ब दिए हुए हैं। उसके अलावा नीचे आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएंगे और नीचे ही आपको बैकलाइट मिल जाएगी। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो कार में बड़े ही अच्छी तरीके से सेंसर्स दे रखे हैं जो आप बहुत अच्छी तरीके से हाइड हो रखे हैं, आपको पता नहीं चलेगा। दो सेंसर्स यहाँ पे दे रखे हैं, एक यहाँ और एक यहाँ। तो ये दो सेंसर्स आपको यहाँ पीछे मिल जाएंगे कार में देखने को। साथ ही साथ इसके आपको कार के पीछे भी स्किड प्लेट देखने को मिल जाएगी। आ, बात साथ साथ अगर आप देखेंगे तो पीछे आपको कार में रियर वाइपर तो नहीं मिलेगा, बट आपको डिफॉगर देखने को मिल जाएगा, जो कि अगर बात करें किसी भी कंपनी के सेकंड बेस वेरिएंट में तो mostly company defogger second base variant में नहीं देती, बट इस कार में आपको सेकंड बेस वेरिएंट से ही डिफॉगर देखने को भी मिल जाएगा। साथ के साथ आपको पीछे शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाएगा।
गाइस बात करें कार के बूट की तो पीछे ही आपको यहाँ पे बूट रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल जाएगा। एंड कार में जो बूट स्पेस प्रोवाइड किया गया है काफ़ी सफिशिएंट है। इसमें आपको 350 लीटर का बूट स्पेस मिलता है गाइस, और आई थिंक ये काफ़ी सफिशिएंट बूट स्पेस है। बूट स्पेस की आपको इसमें कमी देखने को नहीं मिलेगी। आ, ये एस वेरिएंट है, इसमें आपको पार्शियल ट्रे नहीं मिलती, ये पार्शियल ट्रे आफ्टर मार्केट है, तो पार्शियल ट्रे आपको एस वेरिएंट में देखने को नहीं मिलेगी। तो कार का बूट स्पेस भी काफ़ी अच्छा है। बात करें कार में रूफ रेल्स की तो आपको इस कार में रूफ रेल्स भी देखने को मिल जाएंगे। जो आगे का पार्ट और पीछे का ये जो पार्ट है ये प्लास्टिक में दिया गया है और बाकी जो है वो मेटल में दे रखा है। तो रूफ रेल्स भी काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं इस कार में। बात करें कार के टायर प्रोफाइल की तो इसमें आपको 195 बाई 65 R15 के टायर मिलते हैं। 15 इंच के टायर आपको इस कार में मिलेंगे और जो स्पेयर टायर है वो भी आपको इसमें 15 इंच का ही प्रोवाइड किया गया है। बात करें कार के इंजन की तो इसमें आपको 1.2 लीटर का कापा इंजन मिलता है, जो कि आपको 81.8 bhp की पावर और 113 Nm का टॉर्क प्रोवाइड करता है। इस कार में कहीं भी आपको इंसुलेशन कंपनी ने प्रोवाइड नहीं किया, बट अगर कंपनी इसमें इंसुलेशन और प्रोवाइड करती तो शायद नॉइज़ आपको और नहीं देखने को मिलती। वैसे इसका कार का इंजन बहुत ज़्यादा साइलेंट है, आपको नॉइज़ इशू वैसे भी नहीं फेस होगा, बट कंपनी इसमें इंसुलेशन के लिए कुछ प्रोवाइड कर सकती थी। बात की जाए यार venue की तो venue में आपको 1.5 लीटर इंजन डीजल इंजन भी मिल जाता है, साथ में आपको 1 लीटर का टर्बो इंजन भी मिल जाता है। तो इंजन ऑप्शंस आपके पास बहुत है, अगर आप venue में और इंजन ऑप्शन के पास जाना चाहते हैं तो आप और भी इंजन ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं इस कार में। अब आते हैं हम कार के इंटीरियर में और स्टार्ट करते हैं कार के रियर सेक्शन से। तो रियर सेक्शन में आपको जैसे अपर वाला मॉडल है जो इसका, उसमें आपको रिक्लाइन एंगल देखने को मिल जाएगा। इसमें फ्लैट बेंच दे रखा है, बट अगर आप इसका अपर वेरिएंट लेते हैं तो उसमें आपको इसमें रिक्लाइन एंगल देखने को मिलेगा। कार की अगर थाई सपोर्ट की बात करूं तो कार में थाई सपोर्ट अच्छा है। रिक्लाइन फ्लैट सीट होने के बाद भी इतना इसका एंगल इतना भी फ्लैट नहीं है कि आपको प्रॉब्लम होगी, कंफर्ट आपको पूरा मिल जाएगा इस कार में। थाई सपोर्ट आपको डिसेंट देखने को मिलेगा कार में। अगर मैं कार में आपको लेग रूम की बात करूं, अगर लेग रूम की बात करूं तो कार में आपको सफिशिएंट लेग रूम भी देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको इसके पीछे एसी वेंट देखने को मिल जाएंगे। अगर इसके एसी वेंट की बात करूं तो इसके एसी वेंट का फ्लो भी काफ़ी अच्छा है और अगर आप पीछे बैठ के ट्रैवल कर रहे हो तो आपको कूलिंग को लेके भी इसमें कोई इशू नहीं आएगा, because इसका फ्लो काफ़ी अच्छा है इस कार में। पीछे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको एक रीडिंग लैम्प मिल जाएगा। आगे आपको कोई लैम्प प्रोवाइड नहीं किया गया, पीछे आपको एक रीडिंग लैम्प दिया गया है। इसके साथ कंपनी ने इसमें आपको तीन ग्रैब हैंडल प्रोवाइड किए हैं और तीनों ही ग्रैब हैंडल फिक्स है, तो एडजस्टेबल ग्रैब हैंडल आपको इसमें नहीं देखने को मिलेगा। बात की जाए रियर सीट की तो रियर सीट में आपको फिक्स हेडरेस्ट देखने को मिलेगा, इसमें आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को नहीं मिलेगा। गाइस अब आते हैं कार के फ्रंट सीट में एंड बात करते हैं कार के इंटीरियर की। तो कार में ड्यूल शेड का इंटीरियर यूज किया गया है जो देखने में बहुत ही क्लासी लग रहा है। अगर बात की जाए इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की तो कंपनी ने इसमें 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम प्रोवाइड किया है, जो इस, यही सिस्टम आपको इसके टॉप वेरिएंट में भी देखने को मिलेगा। बात की जाए जो बटन्स यूज़ किए गए हैं, बटन्स की क्वालिटी बहुत अच्छी है और फिट एंड फिनिश बहुत ही अच्छी दी गई है।
साथ में इसमें आपको मैनुअल एसी प्रोवाइड होता है, बट मैनुअल एसी के बटन्स की क्वालिटी भी आप देखोगे तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी दी गई है। ये कार आती है फाइव स्पीड ट्रांसमिशन के साथ, जो कि आपको गियर बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको कंपनी ने सेकंड बेस मॉडल से ही आर्मरेस्ट प्रोवाइड किया है। ये आर्मरेस्ट स्लाइड नहीं होता, आर्मरेस्ट फिक्स है इसका, बट और इसमें आपको एक डिसेंट स्पेस मिल जाता है जिसमें आप अपने ज़रूरी सामान कैरी कर सकते हो। इसमें आपको डिसेंट साइज का ग्लव बॉक्स देखने को मिलेगा। ये कूल ग्लव बॉक्स नहीं है, बट ग्लव बॉक्स का साइज डिसेंट है, ज़्यादा स्पेशियस नहीं है। बट इसके अलावा आपको ऊपर भी एक जगह मिल जाएगी अपना सामान कैरी करने के लिए। बात की जाए कार के स्टीयरिंग की, तो इसमें आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग देखने को नहीं मिलेगा। इसमें आपको स्टीयरिंग में ही क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे, साथ में साथ आपको एमआईडी कंट्रोल करने के लिए भी बटन स्टीयरिंग में दिए गए हैं। तो गाइस बात करते हैं कार के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसमें आपको फुली डिजिटल देखने को मिलेगा, जो कि मेरा बेस्ट फीचर है इस कार में। इसमें आपको टैकोमीटर, ऑडोमीटर दोनों डिजिटल देखने को मिल जाएंगे। सेंटर में आपको एमआईडी की यूनिट दी गई है, तो उसमें जितनी भी कार से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है आप एमआईडी में देख सकते हो। अभी करंटली ये कार 16.8 की एवरेज शो कर रही है, तो गाइस मेरे को तो लगता है काफ़ी अच्छी एवरेज निकाल रही है कार आ, इस सेगमेंट में। इसी के साथ साथ गाइस आपको चारों पावर विंडो के ऑप्शन ड्राइवर सीट में मिल जाएंगे। साथ ही आपको ओआरवीएम इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल मिलेगा, बट इलेक्ट्रिकल फोल्डेबल ओआरवीएम आपको इस मॉडल में देखने को नहीं मिलेगा। सो गाइज इस Walkaround Video में इतना ही। अ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please like to this video and subscribe to our channel. बहुत ही जल्दी हम इस कार का ओनरशिप एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करेंगे। एंड हाँ गाइस, अगर आपको वीडियो सच में पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइए। आपके इसी लाइक से हमें जो सपोर्ट मिलता है, जो हमें मोटिवेशन मिलती है, अ, वो आप हम बता नहीं सकते कि वो लाइक हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। तो thank you so much for your support guys, जितना भी आपने अभी हमें तक हमें सपोर्ट दिखाया है उसके लिए thank you so much. So guys मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।